ओम गर्शी महागड़ी शाय नमा, जै शिफशंकर, दाधी दाधी दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों, पवित्र सावन का महा, भागवान शिफशी को समर्पित होता है, इस महा में भागवान शिफशी की पूझा अचना की जाती है, शिफपुरान के अनुसा, सावन महा में भागवान भूली नात, मा पार्वती के साथ प्रत्वी का भ्रमड करते हैं और अपने भक्तो के सभी कश्टों को दूर करते हैं सावन महा में भक्त भगवान भूली नाथ को प्रसंद करने के लिए प्रत और पूजन करते हैं भूली नाथ के ब्रत और पूजन कहने से हजार गुना अथिक पुन्यफल प्राप्त होता है शिप पुरान के अनुसास सावन सौंबार का ब्रत कहने से भगवान भोले नाथ के किरपा से जीवन में चली आ रही पड़ी से बड़ी परिशानी दूर हो जाती है भगवान भोले नाथ अपने भ सावन सौंबार की प्रत कथा का बिशिश महत् scorma है मानिताओं की अनुसार इस कथा को सच्चे मन से सुन्ने मातर सी भूले की असेम प्रपा प्राप्त होती है भूले नाथ अपने भक्तों के सभी कश्टों को दूर कर मंचाहा बर्दान बर्दान करते हैं सावन सौंबार प्रत की कथा इस प्रकार है कथा के अनुसार अमरपुरी नगर में एक धनी ब्यापारी रहता था दूर दूर तक उसका प्रति सौंपारी का सभी लोग मान सम्मान करते थी इतना सब कुछ होने पर भी ब्यापारी अंतर मंद से बहुत दुकी था क्योंकि उस ब्यापारी की कोई पुत्र नहीं था दिन रात उसे एक ही चिंटा सताती रहती थी उसकी म्रत्यों के बाद उसका इतना बड़ा प्या मंदिर में जाकर भगवान शिप के सामने घी का दिपक जड़ाया करता था सावन सौंबार के दिन ब्यापारी ने प्रत रखा और शिप मंदिर में जाकर भगवान शिप का पूचन गिया उसी समय भ्रमड करते हुई भगवान शिप मापार्वती मंदिर में पहुंचे यह ब्यापारी आपका सच्चा भक्त है कितने दिनों से यह आपका प्रत और पूजन नियमित कर रहा है भगवान आप इस ब्यापारी की मनोकामना अवश्य पूरी करें भगवान शिप ने मुस्कुराते हुए कहा हे पारवती इस संसार में सबको उसके कर्म के अनुसार फल क प्राप्त होता है इसकी बाप जूद मा पारवती नहीं माने उन्होंने आग्रे करते हुए कहा नहीं प्राणात आपको इस ब्यापारी की इक्षा पूरी करनी पड़ेगी यह आपका अनन्य भक्त है यह बिधीबत आपका प्रत रखता है और पूजा अचना के बाद आपक तो इसे पुत्र प्राप्ती का बर्दान देना ही होगा मा पारवती का इतना आख्रे देखकर भगवान श्रिप ने कहा तुम्हारी आख्रे पर मैं इस ब्यापारी को पुत्र प्राप्ती का बर्दान देता हूं लेकिन इसका पुत्र 16 वर्ष से अथिक जीवित नहीं रहे उसी रात भगवान शिप ने सुपन में उस ब्यापारी को दर्शन दे कर उसे पुत्र प्राप्ति का बर्दान दिया और उसके पुत्र के 16 बर्स तक जीवित रहने की बात भी बताई भगवान के बरदान से ब्यापारी को खुशी तो हुई लेकिन पुत्र की अलपाईयों की चिंतास ने उसकी खुशी को नश्ट कर दिया ब्यापारी पहली की तहें ही भगवान शिप का ब्रत और पूजन करता रहा कुश महीने पश्चात उसके घर अती सुन्दक पुत्र उत्पन हुआ पुत्र जन्म से ब्यापारी के घर में खुशियां भर गए बहुत धूमधाम से पुत्र जन्म का समारो मनाया गया ब्यापारी को पुत्र जन्म की अती खुशी नहीं हुई क्योंकि उसे पुत्र की अल्प आयू के रहस्य का पता था यह रहस्य घर में किसी और को मालूम नहीं था बिद्वान भामडों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा जब अमर बारे वर्ष का हुआ तो सिक्षा के लिए उसी पाराण से भेजने का निश्य हुआ ब्यापारे ने अमर के मामा दीपचंद को बुलाया और कहा कि अमर को शिक्षा प्राप्त कहने के लिए बाराण से छोड़ आओ अमर अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्त कहने के लिए चल दिया तास्ते में जहां भी अमर और दीपचंद रात्री विश्याम के लिए ठहरते वहीं यग्य करते और भ्रामणों को भोजन कराते थे लंबी यात्रा के बाद अमर और दीपचंद एक नगर में पहुँचे उस नगर के राचा की कन्या की विवा की खुशी में पूरी नगर को सजाया गया था निश्च समय पर बारात आ गई लेकिन बर का पिता अपने बेटे के एक आख से काने होने के कारण बहुँच चिंतित था उसे एक बाद का भैस सता रहा था कि राचा को इस बाद का पता चलने पर कहीं वह बिवा से इनका ना कर दे इससे उसकी बतनामी होगी बर के पिता ने अमर को देखा तो उसकी मस्तिश्क में एक विचाराया उसने सोचा क्यों ना इस लड़के को दूला बना कर राच कुमारी से बिभा करा दू बिभा के बाद इसको धन देकर विदा कर दूँगा और राच कुमारी को अपने नगर में ले जाओंगा बर के पिता ने इसी संबंध में अमर और दीपचंद से बात की दीपचंद ने धन मिलने के लालच में बर के पिता की बात स्विकार कर ली अमर को दूले की वस्त पहना कर राच कुमारी चंद्रिका से बिभा करा दिया गया त्राजा ने बहुत सा धन देकर राजकुमारी को बिदा किया अमर जब लोट रहा था तो सच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी की ओड़नी पर लिख दिया राजकुमारी चंद्रिका तुम्हारा विभा तो मेरे साथ हुआ था मैं तो वारार्सी में शिक्षा प्राप्त करने के लिए जा रहा हूँ अब तुम्हें जिस नव्यवक की पत्नी बनना पड़ेगा वह काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओड़नी पर लिखा हुआ पड़ा तो उसने कानी लड़के के साथ जाने से इनकार कर दिया राजा ने सब बातें जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया उधर अमर अपने मामा दीग जंद के साथ पारार से पहुँच गया अमर ने गुरुकुल में पढ़ना शुरू कर दिया जब अमर की आयू सोले वर्ष पूरी होई तो उसने एक यग्य किया जग्य की समाप्ती पर भ्रामणों को भूचन कराया और खूब अन्य बस्तर दान किया राज को अमर अपने शेन कक्ष में सो गया भगवान शिप के बर्दान के अनुसार शेना वस्था में ही अमर के प्राण पखेडू उर गए सुर्य अध्य पर मामा अमर को मृत देखकर रोने बीटने लगा आसपास के लोग भी एकरत्व होकर दुख प्रकट करने लगे मामा के रोने बिलाब करने के स्वर समीब से गुजरते हुई भगवान शिप और माता पार्वती ने भी सुने मापार्वती ने भगवान शिप से कहा ही प्राणात मुझसे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे आप इस व्यक्ति के कष्ट अवश्य दूर करें भगवान शिप ने मापार्वती के साथ अद्रश्य रूप में समीब जाकर अमर को देखा तो मा पार्वती से बोले, पार्वती यह तो उसे ब्यापारे का पुत्र है, मैंने इसे 16 वर्ष के आयू का वर्दान दिया था, इसके आयू तो पूरी हो गई मा पार्वती ने फिर भागवान श्रिफ से निवेदन किया की है प्राणनात, आप इस लड़के को जीवित करें, नहीं तो इसके माता पिता, पुत्र की मरत्यों के कारण रो रो कर, अपने प्राणों का त्याग कर देंगे, इस लड़के का पिता तो आपका परम भक्त है, व और कुछ ही पल में बह जीवित होकर उठ बैठा, शिक्षा समाप्त करके अमर मामा के साथ अपने नगर की ओच चल दिया, दौनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां अमर का विवा हुआ था, उस नगर में भी अमर ने यक्य का आयोजन गया, समीब से गुजरते हुए नगर की राजा ने यक्य का आयोजन देखा, राजा ने अमर को तुरंत पहचान लिया, यक्य समाप्त होने पर राजा अमर और उसके मामा को महल में ले गया, और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर बहुत सा धन बस्त देकर राश्कुमारी के साथ विदा कर दिया, र अपने आगमन की सूचना भेजी, अपने बेटे अमर के जीवित बापस लोटने की सूचना से ब्यापारी बहुत प्रसन हुआ, ब्यापारी ने अपनी पत्ति के साथ स्वैम को एक कमरे में बंद कर रखा था, भूके प्यासे रहकर ब्यापारी और उसकी पत्ति बेटे की प्रतिक्षा कर रहे थे, उन्होंने प्रतिक्या कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटे की मृत्यू का समाचार मिला, तो दौनों अपने प्राण त्याग देंगे, ब्यापारी अपनी पत्ति और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुँचा, अपनी बेटे की वि आपन में आकर कहा के सब्सक्राइब करने के घर में खुशियां लौट स्वार्ट आफ-र शाश्तों में लिखा है कि जो इस्ति पुरुष सावन सौंबार केख़ पूर्वक करेंगे और इस प्रत्कता को सुनते हैं उनकी सभी इक्षाइं भगवान भूले नाथ पूर्ण करते हैं भूले नाथ की किरपा प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में जै शिफशंकर जै भूले नाथ अवर्श लखें उमीद है आपको हमारी वीडियो झांका